गाड़ी चलाते समय बहुत से नियम कायदों का वाहन चालकों को पालन करना पड़ता है, जिनमें सिग्नल पर रुकना, नेविगेशन का इस्तेमाल करना और गाड़ी चलाते हुए फ़ोन पर बात नहीं करना जैसे नियम शामिल है। सबसे महत्वपूर्ण नियम है ड्राइव करते हुए फ़ोन का इस्तेमाल ना करना। अगर कोई कार चालक या वाहन चालक ऐसा करता है तो वह अपने अलावा साथ बैठे भी लोगों की जान को खतरे में डालता है। इसको लेकर मोटर वाहन एक्ट 1990 में सख्त नियम बनाए गए हैं और जुर्माने का प्रावधान भी किया गया है। हालांकि अब इस नियम में संशोधन करते हुए मोबाइल इस्तेमाल करने की छूट दे दी गई है, लेकिन इसके लिए खास शर्त रखी गई है, क्योंकि फ़ोन पर नेविगेशन देखना कई बार बहुत ज़रूरी हो जाता है और अगर वाहन चलाते हुए चालक नेविगेशन का इस्तेमाल कर कहीं जा रहा है तो कार्रवाई नहीं करने के निर्देश दिए गए हैं। इसके लिए सरकार ने मोटर वाहन अधिनियम 1990 में संशोधन किया है, जिसके चलते अगर वाहन चालक नेविगेशन का इस्तेमाल कर रहा है तो उसका चालान नहीं कटेगा। हाँ, अगर आप फ़ोन पर बात कर रहे हैं तो आपका पहले की तरह ही चालान काटा जा सकता है। वहीं यहाँ से मोटर वाहन एक्ट में और भी कई बदलाव किए गए हैं, जिसके चलते बस, टैक्सी में अधिक सवारी बैठाना, सवारी के साथ दुर्व्यवहार करना, स्टॉप पर नहीं उतारना, बस चलाते हुए धूम्रपान करना, शराब पीकर गाड़ी चलाना, वाहन बेवजह धीरे चलाना, अधिक समय से गंतव्य पहुंचाना, ट्रक के कैबिन और पीछे सवारी बैठाना, रुकने का इशारा करने के बावजूद वाहन नहीं रोकना, बस में सिगरेट पीना आदि हरकत ड्राइवर को महंगी पड़ेगी। ये सब हरकत करने पर ड्राइवर का लाइसेंस निरस्त किया जा सकता है और उस पर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। इन नियमों में वाहन में बैठी सवारी को उतारकर प्रदर्शन व हड़ताल में शामिल होने वाले और बुकिंग के बाद जाने से मना करने वाले कैब ड्राइवर को भी शामिल किया गया है। यातायात पुलिस को इन सब चीज़ों को पोर्टल पर अपडेट करना होगा ताकि अगली बार ये जानकारी आसानी से पता लगाई जा सके। इन सब नियमों को लागू करने के लिए motorvhicleact में संशोधन किया गया है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।